नमस्कार दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बताएंगे आपको मार्केट का कुछ अपडेट तो कल के दिन कुछ कमपनियों का नंबर डिक्लेयर किया गिया था और आज की दिन उस कमपनी का रियक्शन देखना बागी था तो चलिए एक एक करके हम बताएंगे कमपनी का ठीक है लेकिन आज के दिन क्या पप ओपनिंग तो हो अटा पहले उसके बाद बहुत ही पेशराइज देखना को मिल चुका है कमपनी के अंदर तो ओवरल एंड होते होते लगबग 19,570 रुपे के असपास क्लोजिंग हो गया है पॉइंट 13% के असपास गिरावाट के साथ निफ्टी आज के दिन और इसके बाद अगर मैं F.I. और D.I. की डेटा की बात करूँ तो आज के दिन देख सकते है 8 आगस्ट तो नेट बाया रहा है D.I. 537 करोड का बाइंग किया है और D.I. की ओर से अज सेलिंग भी देखना को मिल चुका है 711 करोड ठीक है तो अभी भ नंबर था वो बहुत ही शांदर नंबर देखनों को मिल चुका था quarter on quarter basis और year on euro basis ठीक है दोनों साइट से बहुत ही शांदर नंबर डिक्लियर किया गया था लेकिन अब देख सकते कंपनी का जो opening हुआ था और उसके बात लगातार पेसराइस देखनों को मिल चुका है क्यू दोड़ा बहुत एक तो penny stock के बारे में सीखना है तो उनी रोगों के लिए यह stock है वैसे ही number बहुत ही अच्छा आया है पर फिर भी यह company का number मतलब ज्यादा दिन तर सस्टेन नहीं कर पाता है next quarter में भी देख सकते company का number हो सकते बहुत ही ज्यादा down चले जाए अबर यह भी हो सकता है बहुत ही ज्यादा upper side में चले जाए तो इस बज़े से यह company को सिर्फ और सिर्फ watch list में add करके देखना चाहिए कैसा moment रहता है ठीक है तो आज की दिन तो देख सकते लगबग 2% से भी ज्यादा का गिरावाट दिखा चुका है अगर इसका एक साल की बात करेंगे तो देख सकते 20 से लेखे 21% तक गिरावाट अल्रेडी दिखा चुका है अगर मैं 5 साल की बात करूँ तो 200% का return बहुत ही अच्छा लगेगा यह देखी एकदम टॉप बनाया था company ने लेकिन वही से एकदम बहुत ही ज्यादा crash देखनों को मिल चुका है अगर मैं इसका maximum chart के जाता है इस वज़े से एक penny stock ही रह गया है पर एक company नहीं बन पा रहा है इसका market cap कितना सिर्फ पर से 500 करोड का market cap आपको देखनों को मिल जाएगा ठीक है तो बहुत ही दूर रहना चाहिए इस company से ऐसे ही मतलब सिर्फ और से सीखना चाहते है तो study purpose के लिए ये company ठीक है द चैले gap up opening होता तो अच्छी बात है लेकिन उसके बाद एकदम बहुत ही ज़्यादा sell out देखने को मिल चुका था और उसके बाद एकदम flat car over होता हुआ नजर आ रहा है market पे overall इस company का performance बहुत ही शांदर है वैसे ही आज के दिन जैसे 1.71% का गिरावट तो दिखाई है लेकिन इस company का अगर long term के मतलब history को देखने जाएंगे तो बहुत ही शांदर return provide किया है अच्छे company है इस company को भी आपको steady purpose के लिए रखना चाहिए तो 5 दिन में भी देख सकते है 1% down है एक माहिने की बात करे तो 5% return दिया है 6 माहिने में लगबग 45% return दिया है तो 6 माहिने में देख स पहले flat उसके बाद then तेजी फिर flat फिर तेजी फिर flat फिर तेजी इस तरह लेकिन अगर अगर आप इसका maximum देखेंगे तो एक साल भी देख लेते ये देखिए एक साल में भी 54% और इसका अगर maximum देखेंगे जब से list हो आ है तो बहुत ही शांदार एक chart button देखने को मिल जाए लिए तो जरूर इस company के उपड़ी फोकस बनकर रख सकते क्योंकि ये company भी बहुत ही शांदर company है